जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आज जिस टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे वो एक बहुत ही सीरियस मैटर है और बहुत ही सीरियस सिचुएशन भी है सभी पेरेंट्स के लिए कि हमारे बच्चे मोबाइल नहीं छोड़ते हैं। हमारे बच्चों को अगर हम खाना खिलाते हैं तो उनको पहले सामने मोबाइल चाहिए। टीवी की आदत बहुत ज़्यादा है, पाँच पाँच छः छः सात सात घंटे टीवी देखते हैं, टीवी के सामने बैठते हैं तो उठते ही नहीं हैं। कैसे छुड़ाया जाए इन आदतों को? तो मैं आज आपको ऐसे तीन चार सॉल्यूशंस बताऊंगी जिनसे डेफिनेटली आप अपने बच्चों की टीवी और मोबाइल की आदत को पहले कम कर सकते हैं और धीरे धीरे करके आप बिल्कुल अपने बच्चों की इस आदत को छुड़ा सकते हैं। तो उसमें सबसे पहला जो आ, मैं आप लोगों को स्टेप बताने वाली हूँ वो हमें खुद फॉलो करना पड़ेगा। वो हमारे अपने लिए है, पेरेंट्स के लिए है कि आप अपने बच्चे के साथ कितना टाइम स्पेंड करते हैं। सबसे पहली चीज है कि आप अपने बच्चे के साथ कितना टाइम स्पेंड करते हैं। आप फिजिकली या मेंटली मेंटली आप अपने बच्चे के साथ कितना इन्वॉल्व रहते हैं। थर्ड थिंग इज कि आप खुद कितना टीवी और मोबाइल यूज करते हैं। पहले आपको अपना कंट्रोल करना पड़ेगा कि आप खुद कितना टीवी और मोबाइल देखते हैं। सपोज कि आप खुद टीवी के सामने बैठे हैं, मूवी देख रहे हैं या गाना देख रहे हैं या एक्स वाई जेड कुछ भी आप देख रहे हैं और बच्चे ने आपसे रिमोट मांगा या बच्चे ने आपको बोला कि हमारा चैनल लगा दो या हमें देखना है एंड आप उनको बोल रहे हो कि नहीं, this is not good thing. तो यार आप देख रहे हो, आपके लिए वो गुड थिंग है, बट बच्चे के लिए that is not good thing. Is it a solution? No, obviously not. आपको अपना टाइम कंट्रोल करना पड़ेगा, अपना टाइम सेट करना पड़ेगा कि हाँ अगर हम इतने घंटे के लिए देख रहे हैं तो बच्चे को भी इतने घंटे के लिए हमें देखने देना है। सेकंड थिंग, अगर आप नहीं चाहते कि आपका बच्चा टीवी देखे, आपका बच्चा मोबाइल देखे, तो आपको खुद भी उसी टाइम के हिसाब से देखना पड़ेगा कि बच्चा घर में नहीं है आप तब टीवी देख रहे हैं या बच्चा सो गया है आप उस टाइम पे टीवी वॉच कर रहे हैं, मतलब बच्चे के पीछे से, ठीक है। तो मोबाइल का है, मैं पर्सनली मैं टीवी बिल्कुल नहीं देखती हूँ, मैं स्टार्टिंग से ही टीवी नहीं देखती हूँ। टीवी देखने से मेरा सर दुखता है तो मैं टीवी नहीं देखती हूँ। फोन का है तो फोन का तो मेरा काम है, तो फोन तो मुझे यूज करना ही होता है, बट मैं कोशिश करती हूँ कि बच्चों के सामने कम से कम फोन यूज किया जाए, मैं कम से कम फोन यूज करूँ। एक्चुअली मेरे बच्चे बड़ी क्लास में हैं तो मेरे बच्चों को भी अभी most of the time phone का ही काम होता है, तो मेरा तो मौका लगता ही बहुत कम है बच्चों के सामने फोन यूज करने का। लेकिन जिनके छोटे बच्चे हैं उनके लिए भी मैं यही चीज बोलूंगी कि बच्चों के सामने फोन यूज ना करें, कम से कम फोन यूज करें। अगर आपका काम नहीं चलता है तो बच्चे स्कूल चले जाएं या बच्चे सो जाएं, उसके बाद आप फोन यूज कीजिए।
अब आ जाते हैं बच्चों पे कि बच्चों को किस तरीके से कंट्रोल किया जाए। तो सबसे पहले आप बच्चों को किसी फिजिकल एक्टिविटी में डालिए, लाइक गेम है या कोई स्पोर्ट्स है या पेंटिंग क्लासेस है, जिस भी चीज़ में आपके बच्चे का इंटरेस्ट है आप बच्चे को किसी भी एक्टिविटी क्लासेस ज्वाइन कराइए। सेकेंड थिंग, बच्चों को इंडोर गेम्स दीजिए। अगर आपका बच्चा बाहर जाके नहीं खेलता, क्योंकि आजकल हम आ, मतलब खुद मैं भी हूँ, मैं नहीं चाहती कि मेरा बच्चा घर से बाहर जाके खेले, क्योंकि आजकल एक तो माहौल इतना खराब है, दूसरा हम नहीं नजर रख पाते, हमारे ऊपर इतना टाइम हमारे पास नहीं होता है। तो मैं पर्सनली खुद मैं नहीं चाहती हूँ, क्योंकि मेरा बेटा थोड़ा सा नॉटी है तो मुझे डर रहता है कि बच्चे को चोट ना लग जाए, इसलिए मैं खुद नहीं चाहती हूँ कि मेरा बच्चा बाहर जाके खेले। मैंने अपने बच्चे को कोचिंग में डाल रखा है, तो आप कोचिंग ज्वाइन करा सकते हैं, बच्चे को इंडोर गेम्स ला के दे सकते हैं। बहुत सारे इंडोर गेम्स है, लूडो है, कैरम है, स्नेक एंड लैडर है, बिजनेस है और ब्लॉक ब्लॉक्स वाला ब्लॉक्स बिल्डिंग है। बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनमें बच्चा अपने आप को बिजी रख सकता है। घर में पेंटिंग बुक्स ला के दीजिए, बच्चा पेंटिंग करेगा, उसमें बच्चे का इंटरेस्ट बनेगा, तो बच्चा उसमें बिजी रहेगा, तो फोन को थोड़ा कम याद करेगा, टीवी को थोड़ा कम याद करेगा। थर्ड थिंग इज, बच्चे के साथ आपने खुद इन्वॉल्व होना है। बहुत सारे फनी गेम्स ऐसे, क्योंकि आ, कई बार क्या होता है कि घर में अगर दो चार बच्चे नहीं है, एक अकेला बच्चा है, तो वो अकेला बच्चा क्या इंडोर गेम खेलेगा। उसमें कहीं ना कहीं आपको अपने बच्चे के साथ इन्वॉल्व होने की जरूरत पड़ेगी एंड आपको आ, होना चाहिए अपने बच्चे के साथ इन्वॉल्व, तभी बच्चे का इंटरेस्ट बनेगा। ये नहीं है कि बच्चे के सामने गेम्स पटक दिए, आप खेलो मैं काम कर रही हूँ, आप खेलो या मैं फोन पे लगी हुई हूँ, आप खेलो या मैं टीवी में लगी हुई हूँ, तो ये कोई सॉल्यूशन नहीं है। इस तरीके से आपका बच्चा हैबिट नहीं छोड़ सकता। हमें खुद अपने बच्चों के साथ पर्सनली इन्वॉल्व होना पड़ेगा, फिजिकली इन्वॉल्व होना पड़ेगा। बहुत सारे फनी गेम्स होते हैं, आ, जैसे मेरे बच्चे खेलते हैं स्टोन पेपर सीजर है और क्रिकेट है, इस तरीके से ऐसे ऐसे करके मेरे हस्बैंड के साथ खेलते रहते हैं, मुझे नहीं आता सॉरी। तो बहुत सारे ऐसे फनी गेम्स हैं जिसमें बच्चे इन्वॉल्व रहते हैं, जिसमें बच्चे इंटरेस्ट लेते हैं। तो इस तरीके से आप बच्चों का आ, मोबाइल की आदत को कम करा सकते हैं। जब आप बच्चे के साथ पर्सनली इन्वॉल्व रहोगे, आप बच्चे को बोलोगे कि चलो हम ये खेलते हैं, चलो हम छोटे थे हम खेलते थे चिड़िया उड़ तोता उड़, या पर्चियां बना के राजा मंत्री चोर सिपाही खेलते थे, सोलह पर्ची खेलते थे, इस तरीके से बहुत सारे गेम्स थे कि हम लोग बहन भाई आपस में ही बैठ के खेलते रहते थे। तो आप इस तरीके से कोई भी फनी गेम अपने बच्चे के साथ खेल सकते हैं जिससे बच्चे को इंटरेस्ट आएगा, बच्चा आपके साथ टाइम स्पेंड भी करेगा, आपके साथ कनेक्टिविटी भी बनेगी बच्चे की, एंड मोबाइल और टीवी कम यूज करेगा। और लास्ट थिंग जो मैं आपको बताने वाली हूँ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है जिसको हमें फॉलो करना ही चाहिए। अगर बच्चा बहुत ज्यादा एडिक्ट है, बहुत ज्यादा टीवी और मोबाइल के बिना नहीं रह सकता है और नहीं छोड़ता है तो आपको अपने बच्चे के टेंट्रम्स को अवॉइड करना पड़ेगा। वो चाहे जितना मर्जी रोए, चाहे जितना मर्जी वो टेंट्रम करे, चाहे जितना मर्जी वो आपको इमोशनली ब्लैकमेल करने की कोशिश करे, आप उसको अवॉइड करें। वो फर्स्ट डे ज्यादा करेगा, सेकंड डे थोड़ा कम होगा, थर्ड डे थोड़ा कम होगा, फोर्थ डे थोड़ा कम होगा, fifth day, at the end of the day वो ये देखेगा कि मेरे पेरेंट्स को कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, चाहे मैं रोऊं, चाहे मैं खाना नहीं खाऊं, चाहे मैं हाथ पटकूं, चाहे मैं पैर पटकूं, मेरे पेरेंट्स को कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, मुझे देख के अवॉइड कर देते, इग्नोर कर देते। तो बच्चा वो टेंट्रम्स करना छोड़ देगा और उसको कहीं ना कहीं समझ में आ जाएगा कि हाँ अब आपके टेंट्रम्स नहीं चलने वाले हैं एंड आपको मोबाइल और टीवी नहीं मिलने वाला है। अगर आपने थोड़ी बहुत देर अपने बच्चे को दिखाना है, आप खुद ये चाहते हैं कि हमारा बच्चा थोड़ी बहुत देर के लिए यूट्यूब पे राइम्स देखे या काउंटिंग्स देखे, क्योंकि एनिमेशन में बच्चों को जो स्टार्टिंग में बच्चे स्कूल जा रहे हैं या प्ले स्कूल जा रहे हैं, उनको सिखाने के लिए बहुत सारे एनिमेशंस में इस तरीके के आते हैं वीडियोस। तो अगर आप चाहते हैं कि वो वीडियोस आपका बच्चा देखे तो उसमें कंट्रोल आपके हाथ में होना चाहिए, ना कि बच्चे के हाथ में। और टीवी में आप वाईफाई से या इंटरनेट से यूट्यूब को कनेक्ट कर दीजिए, बजाय फोन के आप टीवी में दिखाइए। एंड टीवी ऑन करने से पहले टाइम सेट कर दीजिए कि आपको सिर्फ हाफ एन आवर देखने मिलेगा या आपको वन आवर देखने मिलेगा या आपको फोर्टी फाइव मिनट्स देखने मिलेगा, उसका एक टाइम सेट कर दीजिए आप। तो उसी के अकॉर्डिंग बस उतना होने के बाद आपको बच्चे को बोलना है अब आपको टीवी को स्विच ऑफ करना है, ठीक है। बच्चे को बोलिए कि आपको स्विच ऑफ करना है, तो बच्चे को वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखेगी कि हाँ इतने टाइम लिमिट के लिए मेरी मम्मा ने मुझे अलाउ किया है, अभी इतने टाइम के बाद मुझे टीवी को स्विच ऑफ करना है, वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने बच्चे की आदत को थोड़ा सा सुधार सकते हैं। आ, इस ये अगर तरीके आप फॉलो करेंगे तो आप धीरे धीरे करके अपने बच्चों की आदत को टीवी और मोबाइल की बिल्कुल बंद भी कर सकते हैं, बिल्कुल खत्म कर सकते हैं, अपने बच्चे को इस एडिक्शन से बाहर ला सकते हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम आजकल बहुत ज्यादा सीरियस प्रॉब्लम है हर पेरेंट्स के लिए। तो आई होप कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो को फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऑल नोटिफिकेशन वाली बेल आइकन के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ आप लोगों को एक नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक सभी को जय माता।